हेलो बच्चों, हमने अपनी लास्ट वीडियो में हमारा lesson number 18 that is a house like this जो है वो ख़त्म कर दिया था, ठीक है? आज हम अपना next lesson that is lesson number 19 our friends animal जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, ये चैप्टर जो है वो बेसिकली रिलेटेड है एनिमल से, जानवरों से, हमारे दोस्त जानवर। तो जानवर बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारी लाइफ में, पता है आप लोगों को मैक्सिमम वर्क्स जो हैं वो मतलब बहुत से ऐसे वर्क्स हैं जिसमें हम Animals का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हम इसमें जो है वो Animals के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है जी। आइए स्टार्ट करते हैं। The children in the class were startled on hearing the sound tuck. के क्लास में बच्चे स्टार्टल्ड, स्टार्टल्ड का मतलब होता है चौंक जाना, कि जब उन्होंने क्या किया, बच्चों ने जब अपनी क्लास में टक की आवाज़ सुनी तो वो चौंक गए, ठीक है जी। The sound came from the ceiling fan, जो आवाज़ थी वो कहाँ से आ रही थी, सीलिंग फैन से। Kalyani shouted, S H O U T E D, shouted होता है चिल्लाना। Look look a bird is hurt, Kalyani चिल्लाई कि देखो देखो एक बर्ड, एक पक्षी को चोट लग गई है। हर्ट होता है चोट लगना। Peter got up at once and picked up the bird. Peter एकदम उठा और उसने क्या किया, पिक होता है उठाना, उसने बर्ड को उठा लिया। It was in pain, उसको क्या हो रही थी, दर्द हो रही थी। ये आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये सीलिंग फैन से टक्कर खा के जो है वो बर्ड है नीचे गिर गया है और पीटर ने जो है वो उसको अपने हैंड में उठा लिया है। Navjot and Ali quickly brought water in a bowl. Quickly means जल्दी से और ब्राउट मीन्स लाना। के नवजोत और अली ने क्या किया, वो एक बाउल में पानी भर के फटाफट ले आए, जल्दी से ले आए। Peter lovingly patted the bird. Patted होता है थपथपाना, कि पीटर ने क्या किया, बड़े प्यार से बर्ड को, पक्षी को थपथपाया। They held the bowl to the bird's beak. Beak B E A K, अब यहाँ पे वीक नहीं बोलना है इसको, डब्ल्यू ई ए के वो होता है कमजोर, और बी ई ए के मीन्स चोंच। उन्होंने क्या किया, जो वो बाउल लेके आए ना पानी की, उसको बर्ड की चोंच के पास रख दिया। It drank a little water and slowly started flapping its wing. ठीक है जी, तो इसने क्या किया कि उसने थोड़ा सा पानी पिया उस पक्षी ने और धीरे धीरे उसने अपना जो विंग्स थे, जो उसके पंख, पंख थे, उसको हिलाना शुरू कर दिया।
Navjot told all the children to move back. Navjot ने क्या किया बाकी बच्चों को कि आप पीछे हो जाइए। They noticed that the bird was trying to fly. उन्होंने नोटिस किया कि जो बर्ड है वो उड़ने की कोशिश कर रहा है। In a while the bird flew away. और थोड़ी देर में जो पक्षी था वो उड़ गया। यहाँ आप देख सकते हैं ये बच्चे हैं और ये पक्षी जो है अब उड़ गया है। Next day the children saw a bird circling above them in their classroom. कि अगले दिन बच्चों ने देखा कि एक पक्षी जो है वो उनकी क्लासरूम में ऊपर सर्कल उड़ रहा है, ठीक है, चक्कर लगा रहा है। The children try to find out whether it was the same bird that was hurt the previous day. तो बच्चों ने फाइंड आउट करने की, पता लगाने की कोशिश की कि क्या वो वो पक्षी है जिसको कल, पिछले कल चोट लग गई थी। प्रीवियस डे मीन्स पिछले कल। They quickly switched off the fan and started to clap. उन्होंने क्या किया, अब उन्होंने देखा था पिछले दिन के जो वर्ड था वो क्या हुआ था, पक्षी को जो थी वो फैन से टकरा के चोट लग गई थी। तो उन्होंने एकदम क्या किया कि जो उनके क्लासरूम का जो फैन था, जो पंखा था, उसको स्विच ऑफ, उसको बंद कर दिया और वो तालियां बजाने लगे, ठीक है। उसके बाद है put the sentences in the correct order, कि आगे पांच सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनको आपने एक करेक्ट ऑर्डर में जो है वो लिखना है। जैसे पहला है Peter lovingly patted the bird, Peter ने जो है वो बड़े प्यार से बर्ड की पीठ थपथपाई। दूसरा है the bird saw a bird circling in their classroom. C है Navjot and Ali quickly brought water in a bowl, the bird flew away, the bird hurt itself with the fan. तो ये आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। पहले जैसे बर्ड, अ, क्या हुआ, उसको हार्ट हुआ, उसके बाद उन, अ, जो पीटर था उसने लविंगली पैटेड the bird, ठीक है। उसके बाद नवजोत और अली जो है वो पानी लेके आए, फिर पक्षी उड़ गए और उसके बाद बच्चों ने नेक्स्ट डे जो है वो एक बर्ड जो है अपनी, अपनी क्लासरूम में घूमते हुए देखा। Shankar was very happy, Shankar बहुत खुश था। A cat had given birth to four kittens in the courtyard of his house. Kittens होते हैं बिल्ली के बच्चे। कि शंकर बहुत खुश था क्योंकि उसकी, अ, उनका जो कोर्टयार्ड था उसमें एक कैट ने जो है वो चार किटन्स को जो है वो जन्म दिया था, ठीक है, बच्चों को जन्म दिया था। He started spending his free time with them. तो शंकर ने जो अपना उसका फ्री टाइम था उनके साथ बिताना शुरू किया। One morning Shankar was woke up by the cat's cry. एक दिन शंकर ने सुना कि बिल्ली जो है वो रो रही है और वो उठ गया। Do you know how a cat cries? क्या आपको पता है कि जो बिल्ली है वो कैसे रोती है? ये आप लोग पता करके आएंगे।
He ran towards the courtyard और वो अपने कॉर्टयार्ड की तरफ़ दौड़ा कि बिल्ली क्यों रो रही है। He saw that the cat was crying उसने देखा कि जो बिल्ली है वो रो रही है। And cuddling its three kittens और वो तीन बच्चों को अपने को प्यार कर रही है, उनको देख रही है। One of the kitten was missing उनमें से एक जो था वो मिस था, क्योंकि हमने ऊपर पढ़ा कि उसके चार किटन्स थे, लेकिन अब वहाँ पे तीन ही थे। He went outside and found Malini petting a kitten एक दिन फिर उसने क्या देखा, जैसे वो बाहर गया तो उसने देखा कि मालिनी जो है वो एक किटन को लेके बैठी हुई है, उसको प्यार कर रही है, उसको थपथपा रही है। Shankar called Malini into his courtyard Shankar ने जो है वो मालिनी को अपने कॉर्टयार्ड में बुलाया। Malini saw the cat crying Malini ने देखा कि जो बिल्ली है वो क्या कर रही है, रो रही है, ठीक है। आगे क्वेश्चन है what do you think Malini would have done कि आपको क्या लगता है कि मालिनी ने क्या किया होगा? तो ये क्या करेंगे, ये आप लोग जो है वो आपके लिए होमवर्क है ये कि आपने बताना है मुझे कि मालिनी ने फिर क्या किया होगा जब उसने देखा कि बिल्ली जो है वो रो रही है। बिल्ली क्यों रो रही थी? क्योंकि उसका जो किटन था ये गायब था, ठीक है। तो आज हम इतना ही करेंगे, बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम आगे प्रोसीड करेंगे। Thank you.